Corona के प्रकोप के बाद राज्य सरकार ने सभी सरकारी बैठकें ऑनलाइन करने का आदेश दिया था। पिछले दो महीनों से ऑफलाइन मीटिंग और सभा शुरू हुई, जिसके तहत गुरुवार 18 नवंबर को जिला परिषद की प्रत्यक्ष आम सभा ली जाएगी।
पिछले डेढ़ साल में यह तीसरी सीधी बैठक है। एक नया सदस्य चुना गया है। पुराने सदस्य भी सदन में मुद्दे उठाना चाहते हैं। हाल ही के कुछ विकास कार्य में मंजूरी लेने की जरूरत है, लेकिन विधान परिषद चुनाव के लिए आचार संहिता के चलते गुरुवार को होने वाली जिला परिषद की आम बैठक महज औपचारिकता भर रह जाएगी। जनवरी 2020 में परिषद के जिला आम चुनाव किए गए। मार्च 2020 में corona ने तुरंत राज्य में प्रवेश किया। अभी तक राज्य सरकार ने सभी सरकारी बैठकों में जिला परिषद की केवल दो सीधी बैठकें की हैं। पहली बैठक वनमती हॉल में हुई। इसके बाद मार्च 2021 में 16 सदस्यों को अयोग्य घोषित कर दिया गया। नतीजा यह रहा कि जिला परिषद में उत्साह कम हो गया। इसके बाद अगस्त में 42 सदस्यों पर प्रतिबंध लगा दिया गया। सभी बैठकें ऑनलाइन करने के आदेश दिए गए हैं। इससे नई सरकार की स्थापना हुई। उपस्थिति में एक जनसभा थी, कुछ खास हासिल नहीं हुआ। अब उपचुनाव के बाद सदस्यों की संख्या अट्ठावन हो गई है। सभी कमेटियों में पदाधिकारियों की नियुक्ति कर दी गई है, इसलिए आम सभा को लेकर सभी में उत्साह था, लेकिन विधान परिषद की आचार संहिता के चलते यह जनसभा औपचारिकता ही रहेगी, इसलिए कोई नया विकास कार्य स्वीकृत नहीं किया जा सकता है। पुराने मुद्दों का ही फैसला हो सकता है। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहर के साथ दिशा अटवा, BCN news, nagpur.